सर्कुलर टर्निंग। किसके साथ में शुरुआत करेंगे बेटा? सर्कुलर टर्निंग के साथ में, ठीक है। तो गाड़ी जो है वो अब हमारी मुड़ने वाली है सड़कों पे, और गाड़ी किस तरह से मुड़ने वाली है इस चीज के ऊपर हमें बात करनी है। तो इसमें हमने बेटा पहला पहला केस जो बनाया उसके अंदर हमने बनाया बेटा जब ओनली फ्रिक्शन इज प्रेजेंट, ठीक है। अभी हम लोगों ने सिर्फ किसकी प्रेजेंस ली है बेटा? सिर्फ फ्रिक्शन की जो प्रेजेंस है उसकी प्रेजेंस के साथ में खेल को खेलने की तैयारी हम लोगों ने कर ली है। और बेटा मान ले ये तेरे लिए सर्कुलर सी एक पाथ है जिसके ऊपर हमारी जो गाड़ी है बेटा वो जा रही है। यह हम लोगों की गाड़ी है जो एक सर्कुलर पाथ के ऊपर बेटा आगे को बढ़ रही है, है ना। और अगर मैं इस वाली गाड़ी की बात करूं, आगे को बढ़ाना था ना यार, इसको छोटी बन गई गाड़ी, डब्बा बन गई गाड़ी की जगह, तो इस वाली गाड़ी को हम लोग ऐसे बना देते हैं, देख ऐसे, ठीक है। टॉप व्यू बना दिया मैंने गाड़ी का, ठीक है ना। ये गाड़ी की आपकी वेलोसिटी, ये आपकी गाड़ी के चार टायर, ऐसे नहीं दिखते हैं वैसे गाड़ी के टायर, पर ऐसा समझ ले, ऐसे समझ ले, मैं तेरे को बता दूं इमेजिन करने का तरीका। अपन ऐसे ऊपर छत से खड़े होकर देख रहे हैं, गाड़ी ऐसे मुड़ रही है, ठीक है। इस केस में आपकी जो गाड़ी है वो कैसे मुड़ रही है बेटा? ऐसे ऐसे को जा रही है। तो ये आप लोगों की रोड है, ऐसे उस वाली गाड़ी को इस तरह से अपन लोग मोड़ रहे हैं, देख रहे हो कैसे, ऐसे मोड़ रहे हो, ऐसे ऐसे मोड़ रहे हो गाड़ी को, और आप लोग यूं देख रहे हो छत से, हाँ, तो आपको गाड़ी का ऊपर वाला हिस्सा ऐसे नजर आ रहा है, ठीक है। ये आपकी गाड़ी के टॉप वाला जो हिस्सा है वो आप लोगों को मस्त एकदम नजर आ रहा है, ठीक है। चलो तो बेटा वेलोसिटी आपको आगे नजर आएगी, यूं जा रही है यूं, तो हमने उस वाली गाड़ी की वेलोसिटी को ऐसे बना दिया है ना। और ये रोड है, ठीक है, आपकी रोड, और ये सर्कुलर है। तो बेटा इस गाड़ी को अगर कोई रोकेगा, इस गाड़ी को अगर कोई झूला झुलाएगा तो वो कौन होगा? सिर्फ और सिर्फ फ्रिक्शन दादा होंगे। वो कौन होगा बेटा? सिर्फ और सिर्फ फ्रिक्शन होगा, और कोई इसको नहीं बचा सकता है, ये बात ध्यान रखना। अब किसी ने मुझसे पूछा सर ये स्टैटिक फ्रिक्शन है कि काइनेटिक फ्रिक्शन है, ये भी बताओ। चलो तुम सोचो कौन सा फ्रिक्शन है, whether this is static friction और दिस इज काइनेटिक फ्रिक्शन। तो ये बात ध्यान रखना बेटा, ये जितने भी फ्रिक्शन हम लोग यहाँ पर अब काम में लेने वाले हैं circular motion में, सभी टाइप के जो फ्रिक्शन है वो आपके स्टैटिक फ्रिक्शन होंगे। क्यों? क्योंकि हम लोग बेटा किसी प्रकार की स्लिपिंग मान के नहीं चलते, हमारी गाड़ी ड्रिफ्ट नहीं मार रही है। अगर हमारी गाड़ी ड्रिफ्ट मारती, ड्रिफ्ट जानते हो ना, टोक्यो ड्रिफ्ट देखी होगी आपने। ड्रिफ्ट के अंदर क्या होता है, गाड़ी जो है वो ब्रेक लगाने के बाद में ड्रिफ्ट करती है, खिंचती हुई जाती है अक्सर। हमारी गाड़ी के साथ ऐसा नहीं हो रहा। ये होती है बेटा ड्रिफ्टिंग, और ये क्या होती है, रोलिंग। डिफरेंस समझना है ना। जो पटक दिया पेन, हाँ, जो अपन लोग रोटी बेलते हैं ना बेटा बेलन के साथ में, वो वाली चीज क्या होती है, उसको अपन लोग रोलिंग बोलते हैं। आती होगी तुमको भी रोटी बनाना, नहीं आती कोई बात नहीं। तो इसको अपन लोग क्या बोलते हैं बेटा, रोलिंग।
जिसके अंदर अपन लोग इस तरह से गाड़ी को चला रहे हैं। देखो पूरा का पूरा मूव कर रहा है जो पेन है, और वहीं ड्रिफ्टिंग क्या होती है, ऐसे फिसलना, ये ड्रिफ्टिंग है, ये स्लिपिंग है। तो जो फ्रिक्शन के अंदर आपको बताया था ना, काइनेटिक फ्रिक्शन कब आता है, जब आप इस तरह से स्लिप करते हो, when a body slips over another body, तो काइनेटिक फ्रिक्शन आता है। पर बेटा अगर इस तरह से जा रहे हो रोल करते हुए, in that case static friction जो है बेटा वही प्रेजेंट होता है, तो कोई दिक्कत नहीं है। ये जो फ्रिक्शन है आपका एफ एस है, ये फ्रिक्शन हमेशा कैसा होगा बेटा, स्टैटिक होगा। तो स्टैटिक फ्रिक्शन क्यों होगा जल्दी से बता दो। स्टैटिक इसलिए होगा सर क्योंकि हम लोग कोई स्लिपिंग कंसिडर नहीं करते। Static friction as there is, जल्दी बोल, as there is what, as there is no slipping, ठीक है। और कुछ बच्चे सो गए स्लिपिंग का नाम सुन के, सोना नहीं है, स्लीपिंग है ये, स्लीपिंग नहीं है मेरे बच्चों, ठीक है। This is not sleeping, this is slipping, तो स्लिप नहीं करना है। तो static friction as there is no slipping, हमेशा बेटा स्टैटिक फ्रिक्शन ही रहेगा, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। अच्छा, गाड़ी का नॉर्मल ऐसे बाहर लग रहा है, एमजी जो है वो अंदर लग रहा है, सड़क पे ऐसे देख रहा हूं मैं गाड़ी, नॉर्मल ऊपर एमजी नीचे, ध्यान रखना। तो अगर नॉर्मल की बात करूं तो नॉर्मल किधर है बेटा, डॉट, और एमजी किधर है बेटा, क्रॉस, तो एन की वैल्यू एमजी के ही बराबर है। और मैं ये चाहता हूं कि हमारी जो गाड़ी है वो एकदम मजे से मुड़ जाए, तो अगर बेटा हम ये ऐसा चाहते हैं कि हमारी जो गाड़ी है बेटा वो मजे से एकदम मुड़ जाए, तो इन that case कौन मुझे मैसेज कर रहा है, हाँ, तो इन that case हम लोग क्या लिख सकते हैं बेटा जल्दी से बता। हम लोग ये लिख सकते हैं कि हमारा जो फ्रिक्शन है it should be greater than और equal to what, it should be greater than और equal to the M V square by R. या फिर ऐसा बोलो कि इसी डायरेक्शन के अंदर बेटा आप लोगों का क्या होगा, एसी भी होगा, तो कोई दिक्कत ही नहीं है, एसी की डायरेक्शन यही होगी बेटा। तो हम लोग फ्रिक्शन जो होगा उसको हम लोग M V square by R से बड़ा या उसके बराबर रखते हैं, तो हमारी गाड़ी जो है वो मुड़ जाएगी। तो एन की वैल्यू किसके बराबर बेटा, एम जी के बराबर, और हम लोगों ने क्या बोला, F should be greater than और equal to M V square by R. R जो है वो आपके सर्कुलर पाथ का रेडियस है बेटा, ये वाली बात सब लोग ध्यान रखें, राइट। चलो लिखो फ्रिक्शन की वैल्यू क्या आ गई बेटा, mu M G is greater than और equal to M V square by R. ध्यान दे बेटा, एम ने एम को मार दिया, तो यहाँ से आ गया आपके पास में mu G is greater than और equal to what, V square by R. और यहाँ से आपके पास में क्या निकल के आ गया, देख वी की वैल्यू कितनी आ गई, म्यू जी आर आ गई, तो आपकी वी क्या आ गई, is less than और equal to under root mu g R. ध्यान दो, यही आपका आंसर है। और क्या, ये मैक्सिमम वेलोसिटी आ गई ना, तो हम लोग क्या बोल सकते हैं बेटा, देयरफॉर वी मैक्स, इससे ज्यादा वेलोसिटी से मुड़ोगे पिक जाओगे बाहर, is equal to what, under root mu g R. ये वेलोसिटी रिक्वायर्ड है and this is the maximum velocity जिससे आप लोग मुड़ सकते हो। इससे ज्यादा से मुड़ोगे तो बेटा बाहर निकल पड़ोगे, कम से मुड़ोगे तो चलेगा, कम से मुड़ोगे तो चलेगा, पर इससे ज्यादा से मुड़ गए तो गड़बड़ हो जाएगी। तो आपके पास जो रिजल्ट आता है वो कितना आ जाता है बेटा, under root mu g R. यही आप लोगों का सही उत्तर है, ये वाली बात ध्यान रखें।
दिख गया सबको? कोई शक इसके अंदर? अकेला फ्रिक्शन जब मौजूद था वो वाला केस अभी अभी हम लोगों ने देखा है। मैक्सिमम वेलोसिटी जिससे आप लोग टर्न ले सकते हैं वो क्या है, under root mu g R. तो इस चीज का बेटा खास ध्यान रखना। कैसे इसको डिराइव किया वो आपको शायद समझ में आ ही गया होगा। फ्रिक्शन की वैल्यू को ग्रेटर देन और इक्वल टू क्या कर दिया, M V square by R. वहीं मैंने डिस्क वाले कंसेप्ट में भी इस चीज को काम में लिया था, याद है? वहां पे एम ओमेगा स्क्वायर आर कर दिया था क्योंकि डिस्क आपकी ओमेगा से घूम रही थी, याद आ रहा है? वेरी गुड। चलो आओ <clears throat> सुनो भाई, आगे की कहानी देखते हैं। इसके आगे जब हम लोग बढ़े तो हम लोगों ने बोला कि चलो ठीक है क्वेश्चन कर लो। सुनो तो आप लोगों को क्या बोला कि भाई a car is travelling on a circular track of radius 500 meter, ठीक है बेटा। The friction between the car tires and roads, ठीक है, द फ्रिक्शन कोफिशिएंट लिखो, है ना, the friction coefficient between the car tires and roads is 0.2, right? Find the maximum speed with which the car can take a turn without slipping. ठीक है, बिना स्लिप हुए हमारी जो कार है उसकी मैक्सिमम स्पीड क्या हो सकती है कि वो बेटा मुड़ते टाइम उसे स्लिपिंग जो है वो ना मिले। चलो आओ देखें, कर लें क्वेश्चन को। तो सेम सवाल ही तो है, उसी कहानी को इंग्लिश में लिख दिया। तो भाई इस वी की वैल्यू क्या होती है, लेस देन और equal to under root what, mu g r, और मैक्सिमम वैल्यू हमने निकाल ही ली under root mu g r, यही तो होता है। तो बस वैल्यूज को पुट कर दे, तो वी की वैल्यू क्या हो जाएगी बेटा, अंडर रूट म्यू बोल 0.2 है ना, 0.2 दिया है ना म्यू, तो ये हो गया 0.2। जी की वैल्यू 10 और आर की वैल्यू कितनी है बेटा, 500 मीटर। ध्यान दीजिए, वी की जो वैल्यू है वो कितनी आ गई बेटा, ये हो गया आपका टू टेन जा, पॉइंट टू इंटू टेन कितना हो गया 2, तो 2 मल्टीप्लाइड बाय 500 यानी कि हजार, 5000 क्यों कर दिया, हाँ 2 मल्टीप्लाई बाय 500 मतलब कितना हो गया बेटा 1000। तो आपके वी की वैल्यू क्या आ गई, अंडर रूट 1000।
मीटर पर सेकेंड। इतनी वेलोसिटी से बेटा आप लोग मुड़ सकते हो बिना पलटी खाए, ठीक है, बिना स्लिप हुए आप इस वेलोसिटी से मुड़ सकते हो। This is the maximum velocity which is available. इससे कम से मुड़ेगा चलेगा, ज्यादा से मत मुड़ जाना, ज्यादा से मुड़ा तो खेल खत्म, ठीक है। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। तो ये पहला केस तो आप लोगों को समझ में आ ही गया, जिसके अंदर सिर्फ कौन इन्वॉल्व था बेटा, फ्रिक्शन इन्वॉल्व था। अब ये फ्रिक्शन की जब इन्वॉल्वमेंट आ जाती है ना बेटा, तो फ्रिक्शन की इन्वॉल्वमेंट में एक और बहुत जोरदार चीज होती है, जिसके अंदर क्या होता है कि आपका जो फ्रिक्शन है वो कहाँ लगता है बेसिकली। अब कई बार ऐसा हो जाता है बेटा कि आपका जो एक्सेलरेशन है ना वो आपकी वेलोसिटी को बढ़ा भी सकता है और बेटा घटा भी सकता है, ठीक है। अगर आप लोग इंक्रीजिंग स्पीड से मुड़ना चाहते हैं तो आपके पास बेटा एसी भी मौजूद हो जाता है और एटी भी मौजूद हो जाता है। अब ऐसे में फ्रिक्शन का रोल क्या है, तो ऐसे में फ्रिक्शन जो है ना बेटा वो रिलेटिव मोशन को अपोज ना करके आपका जो फ्रिक्शन है ना बेटा वो आपके नेट एक्सेलरेशन की डायरेक्शन को चेक करता है, ठीक है। और वो क्या करता है बेटा, नेट एक्सेलरेशन के हिसाब से अब बेटा लगने लगता है। तो ये फ्रिक्शन की खास बात होती है। फ्रिक्शन क्या करता है बेटा, आप लोगों का जो नेट एक्सेलरेशन है उसके हिसाब से अपनी डायरेक्शन को एडजस्ट कर लेता है और बोलता है कि मैं नेट एक्सेलरेशन की डायरेक्शन के अंदर ही लगना शुरू कर दूंगा। और हम लोग ऐसा बोलते हैं कि बेटा अगर हमारी गाड़ी जो है वो इंक्रीजिंग स्पीड के साथ में मूव कर रही है तो car is moving with increasing speed, हमारी जो कार है बेटा बढ़ती हुई गति के साथ में अगर जा रही है तो उस केस में क्या होता है। देखो अभी मैंने कोई नॉर्मल वॉर्मल के कंपोनेंट नहीं किया, सीधी सड़क की बात कर रहा हूँ, है ना। तो अगर हमारी कार बेटा बढ़ती हुई वेलोसिटी के साथ में मूव कर रही है, ये हमारी कार है और ये हम है और ये हमारी पढ़ाई हो रही है, राइट, है ना। तो बेटा ये हमारी स्पीड है और ये जो स्पीड है इसके साथ में क्या दे दिया बेटा, ये बढ़ रही है। तो अगर ये बढ़ती हुई स्पीड है तो इन that case बेटा इसके साथ एक्सेलरेशन होगा। एक्सेलरेशन जो है वो आप लोगों की इस वाली स्पीड को सपोर्ट करेगा और ये क्या आ जाएगा बेटा, 80 इसी डायरेक्शन में, राइट। तो अगर बेटा 80 इसी डायरेक्शन के अंदर आ गया तो तुम ही मेरे को बता दो, एसी हमेशा अंदर की तरफ ही रहता है, ठीक है, ये आपका एसी। ऐसे में मैं आपको ये बोल रहा हूँ कि हमारे पास जो फ्रिक्शन आएगा वो फ्रिक्शन हमेशा एटी और एसी का जो नेट होगा उसी डायरेक्शन के अंदर लग जाएगा। तो फ्रिक्शन अपने आप को एडजस्ट करता है, जिस डायरेक्शन में आपका बेटा ए नेट होता है उसी डायरेक्शन के अंदर आपका जो फ्रिक्शन है ना बेटा वो लगना शुरू हो जाता है। और अगर फ्रिक्शन इस तरह से आपका लगने लगता है तो बेटा कहानी के अंदर जो ट्विस्ट आता है, आओ जरा उस वाले ट्विस्ट के बारे में बात कर लेते हैं। तो ऐसा मान लिया मैंने कि जो फ्रिक्शन है, है ना, एटी एसी, ये वाला एंगल आप लोगों का थीटा है, अपन ने ऐसा मान लिया, ठीक है, है ना भाई। तो अब फ्रिक्शन के दो कंपोनेंट्स हो गए, एक कंपोनेंट आपकी स्पीड बढ़ाने में सहायक है और एक कंपोनेंट आप लोगों को झूला झुला रहा है। तो कौन सा कंपोनेंट है जो आपको झूला झुला रहा है सर? कॉस थीटा वाला, ठीक है। और वहीं फ्रिक्शन का जो साइन थीटा कंपोनेंट है वो आप लोगों को आगे बढ़ा रहा है। तो अगर देखा जाए तो यहाँ इक्वेशन क्या आ सकती है बता, इक्वेशन आ जाएगी मेरे पास बेटा एफ का साइन थीटा और कॉस थीटा कंपोनेंट। तो एफ कॉस थीटा जो है वो आपके साथ में क्या कर रहा है बेटा, वो आपको एम ए सी दे रहा है, या बेसिकली सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है ये वाला कंपोनेंट एफ कॉस थीटा। इधर ही होगा ना बेटा ये, और इधर को क्या हो जाएगा, एफ साइन थीटा। और वहीं बेटा जो आपका एफ साइन थीटा है वो आपकी स्पीड बढ़ाने में मदद कर रहा है, मतलब F sine theta will be equal to M A T. यही तो समझना था, दोनों इक्वेशन आ गई, दोनों को डिवाइड कर देगा तो तेरे पास में टेन थीटा की वैल्यू भी आ जाएगी। तो कोई बड़ी बात नहीं है। यहाँ से अपने को जो सीख लेनी थी वो यही थी कि आपका फ्रिक्शन हमेशा नेट एक्सेलरेशन की डायरेक्शन में लग जाता है, जो मैंने यहाँ पर देख लिया। क्लैरिटी डन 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 हो गया। चलो अब यही अगर मेरी मान ले गाड़ी जो है वो डिक्रीजिंग स्पीड के साथ जा रही होती फिर क्या होता, तो मैंने दूसरा केस भी यही कर लिया कि भाई car is moving with let's say decreasing speed. तो अगर बेटा मेरी कार जो है वो डिक्रीजिंग स्पीड के साथ में जाएगी, इन दैट केस हम लोग किस तरह का यहाँ पर जो ये हम लोगों ने फिगर बनाया है इसमें कोई चेंज करेंगे क्या, या किसी चेंज की ज़रूरत ही नहीं है? तो हाँ भाई चेंज की तो ज़रूरत है ही सही। आजा बंगड़ा पाले, आजा आजा, हाँ देखो तो ये हमारी कार है और ये हम है और ये गाड़ी के टायर घूम रहे हैं। तो बेटा वेलोसिटी तो इसकी आ गई है, वेलोसिटी के अंदर तो अपने को कोई दिक्कत ही नहीं है, पर अब की बार जो वेलोसिटी है उसके लिए क्या बोला गया, वो डिक्रीज कर रही है। तो अगर तेरी वेलोसिटी डिक्रीज कर रही होगी उस केस में क्या हो जाएगा बेटा, उस केस में आपका जो एटी है ना बेटा वो आपकी स्पीड के ऑपोजिट डायरेक्शन में हो जाएगा। बस यही चीज तो सोचनी है तेरे को, अगर तूने ये चीज सही से सोच ली तो हो गया तेरा क्वेश्चन। एसी तो बेटा हमेशा सेंटर की तरफ ही लगेगा, तो उसके अंदर तो कोई शक है ही नहीं, ये आपका एसी आ गया। तो एटी इधर एसी इधर, तो नेट एक्सेलरेशन इधर, तो इसी डायरेक्शन में अब आपका कौन लग रहा होगा बेटा, फ्रिक्शन जो है वो भी लग रहा होगा। तो फ्रिक्शन ने अपने आप को एडजस्ट कर लिया, फ्रिक्शन ने अपने आप को क्या कर लिया, एडजस्ट कर लिया, ठीक है। नेट एक्सेलरेशन के साथ में जो बेटा एसी एंगल बना रहा था वो यहाँ पर भी क्या है, थीटा। तो हम लोग जब यहाँ पर भी कंपोनेंट करेंगे तो एफ का ये कंपोनेंट कितना हो जाएगा, एफ कॉस थीटा, और बेटा एफ का ये वाला कंपोनेंट क्या हो जाएगा आपका, एफ साइन थीटा। अब की बार बेटा एफ साइन थीटा जो है वो आपकी स्पीड को कम करने की कोशिश कर रहा है, जबकि एफ कॉस थीटा आप लोगों को क्या दे रहा है बेटा, एक्सेलरेशन जो है वो प्रोवाइड कर रहा है, या ऐसा बोलो मतलब वो फोर्स दे रहा है जिसके थ्रू आपका Circular Motion हो रहा है, यानी सेंट्रिपेटल फोर्स का प्रोवाइडर कौन है, एफ कॉस थीटा। तो वापस से अगर मैं इक्वेशंस लिखूंगा तो क्या लिख सकता हूं बेटा, F cos theta is equal to what, M A C. और इसी प्रकार से बेटा जो आपका एफ साइन थीटा है उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, एम ए टी के बराबर, opposite to the direction of speed. अब की बार एफ साइन थीटा आपकी स्पीड को कम कर रहा होगा, जो आप लोग साफ साफ देख सकते हैं। तो फ्रिक्शन ने अपने आप को एडजस्ट कर लिया, फ्रिक्शन ने अपने आप को नेट एक्सेलरेशन की डायरेक्शन में एडजस्ट कर लिया। ये बात आप लोगों को यहाँ पे मेजरली समझनी होती है। तो मैं यहाँ पे एक स्टार बना के लिख देता हूँ कि बेटा friction adjust itself According to the direction of net acceleration. ठीक है बेटा, फ्रिक्शन ने अपने आप को नेट एक्सेलरेशन की डायरेक्शन में एडजस्ट किया और एडजस्ट करके मजे ले लिए। आपकी गाड़ी को एकदम मुड़ने भी दिया, उसकी स्पीड भी बढ़ाई, मुड़ने भी दिया और उसकी स्पीड भी घटाई। तो बेटा ये बहुत ही कॉमन केसेस होते हैं जो असल में हो भी रहे होते हैं, ये बात ध्यान रखिएगा। असलियत के तो केस बेटा यही हुए, जो हम लोग नॉर्मल सड़क पे चलते हैं उसमें फ्रिक्शन तो मौजूद होता ही होता है, तो जो रियल केसेस हैं वो तो असल में यही है। ठीक है।